INDIA बनाम भारत को लेकर केंद्र और विपक्ष के बीच छिड़ी जंग के बीच मोदी सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर एक और बड़ा कदम उठाया है। दरअसल आज जब PM मोदी ने G20 सम्मेलन को संबोधित किया तो उनकी टेबल पर रखी कंट्री प्लेट में देश का नाम INDIA नहीं बल्कि भारत लिखा हुआ था। यह बात खास इसलिए भी है क्योंकि इससे पहले जब भी प्रधानमंत्री किसी अंतर्राष्ट्रीय मंच को संबोधित करते थे तो उनके टेबल पर रखी कंट्री प्लेट पर देश का नाम INDIA लिखा होता था। इस पूरे विवाद की शुरुआत 5 सितंबर को उस वक्त हुई जब G20 शिखर सम्मेलन के रात्रि भोज के निमंत्रण पत्र पर प्रेसिडेंट ऑफ INDIA की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा गया। निमंत्रण पत्र के सामने आने के बाद विपक्ष ने आरोप लगाया कि मोदी सरकार देश का नाम INDIA शब्द के इस्तेमाल को बंद कर केवल भारत कहे जाने की योजना बना रही है। ये भी कहा जा रहा है कि संसद का विशेष सत्र भी इसलिए बुलाया जा रहा है ताकि INDIA का नाम भारत कर दिया जाए। जयराम रमेश ने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट में कहा था, तो ये खबर वाकई सच है। राष्ट्रपति भवन ने 9 सितंबर को G20 रात्रि भोज के लिए प्रेसिडेंट ऑफ INDIA की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत के नाम पर निमंत्रण भेजा है। संविधान के अनुच्छेद 1 को पढ़ा जा सकता है जिसमें लिखा है कि भारत जो INDIA था राज्यों का एक संघ होगा, लेकिन अब इस राज्यों के संघ पर भी हमला हो रहा है। दरअसल कांग्रेस के सीनियर नेता जयराम रमेश ने दावा किया था कि राष्ट्रपति भवन में 9 सितंबर को होने वाले डिनर के लिए राष्ट्राध्यक्ष को जो आमंत्रण भेजा गया उसमें प्रेसिडेंट ऑफ INDIA की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत शब्द का इस्तेमाल किया गया है। हालांकि इसके विपरीत बीजेपी नेता और असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा ने सरकार के इस कदम की जमकर तारीफ की थी। Bureau report, Delhi Samachar.